This module pertains to consumer behavior and assumption of consumer preference ordering, and the third assumption is reflexivity. Reflexivity को अगर हम देखें तो ये रिफ्लेक्शन से है, और रिफ्लेक्शन जिस तरीके से मिरर के आगे खड़े होता है एक कोई भी कंज्यूमर, तो उसको अपनी ही शबीह सामने नज़र आती है, तो वो उसका रिफ्लेक्शन कहलाता है। तो ये प्रॉपर्टी ऑफ Consumer Behaviour या प्रेफरेंस Ordering की जो है ये बिल्कुल उसी से डिराइव्ड है। And according to this property consumer जो है वो इंश्योर करता है कि जो कंज्यूमर की प्रेफरेंस है वो ओवर the time consistent रहे, उसमें बार बार तब्दीली ना आए, और उसके अंदर अगर कहीं पे कोई इंफॉर्मेशन या कॉन्टेक्स्ट अगर चेंज भी हो रहा है तो लेकिन उसकी प्रेफरेंस कंसिस्टेंट रहे। अब अगर हम देखें तो इसके इम्प्लीकेशंस क्या बनती हैं या डिटेल में है, तो अगर हम कहते हैं कि अगर हमारे पास एक बंडल एक्स प्राइम है और वो एक्स प्राइम is preferred है, अगर हम कहें कि वो एटलीस्ट अपने ही बंडल के, जिसको हम कहें कि उसी की ही अगर हम दूसरा आइडेंटिकल बंडल खड़ा कर दें तो वो हम कहें कि एटलीस्ट, अब यहाँ पे अगर हम देखें तो वो क्या होगा कि वो एटलीस्ट अपने ही बंडल के मुकाबले में अगर हम उसको कहें तो X one is at least preferred with X two जो कि उसका हो और विद एट इटसेल्फ, और या अगर वो नहीं हो तो एटलीस्ट वो उसके इक्वल ज़रूर हो। मीन्स वो अपने ही उस बंडल से लेस नहीं हो सकता जिसको उसने ऑलरेडी अगर वो प्रेफर्ड है तो वही वाला बंडल अगर उसको कल मिलता है, परसों मिलता है या किसी और में, वो एटलीस्ट उसी बंडल को उसी तरीके से प्रेफर करेगा कंज्यूमर। तो ये उसकी Reflexivity कहलाती है और ये हमारी उस कंसिस्टेंसी ऑफ थीम को शो करेगा कि जिस बंडल के फीचर्स को या इंफॉर्मेशन को देखते हुए उसने उसको आज प्रेफर किया है, वो उसको कल, परसों और उससे आगे को अपने बिहेवियर को मेंटेन रखेगा। इसलिए इसमें हम दूसरा बंडल जिससे उसको कंपेयर करते हैं उसको उसका आइडेंटिकल बंडल से हम नोटेशन देते हैं। और अब अगर हम इसमें देखें कि कंज्यूमर अगर अपनी प्रेफरेंस आज जाहिर कर रहा है और कल उस कंज्यूमर बंडल को, कंजम्पशन बंडल को कंज्यूमर प्रेफर नहीं करता, तो हमारे लिए कंज्यूमर थ्योरी को स्टडी करना तकरीबन नामुमकिन हो सकता है। क्योंकि हम किस तरीके से कहेंगे कि जो कंज्यूमर है उसकी डिमांड के क्या फीचर्स थे जिसकी बेस पे उसने उस कंजम्पशन बंडल को सिलेक्ट किया था और उस प्रेफरेंस की बेस पे वो मार्केट के लिए क्या सिग्नल दे रहा था। अब अगर उसकी बहुत जल्द कंजम्पशन चेंज हो रही हो तो हम उसकी प्रेफरेंस के बारे में डिटरमिन नहीं हो सकते। हम उसकी प्रेफरेंस के बारे में जब डिटरमिन एक के बारे में नहीं होंगे तो जब हमने एक प्रोड्यूसर ने।
या मार्केट में हमने उसको बहुत सारे कंज्यूमर्स के साथ उसका वास्ता पड़ता है, तो वो उसको सही ना प्राइस सिग्नल के ज़रिए प्रोड्यूसर को मैसेज आ सकता है, ना उसके लिए कोई पॉलिसी वज़ा की जा सकती है, ना कंज्यूमर की हम कंजम्पशन पैटर्न्स को स्टडी कर सकते हैं। इसलिए जो हमारी थ्योरी की जो अजम्पशंस हैं उसमें Reflexivity, उसी में ट्रांजिटिविटी, उसी में कंप्लीटनेस, ये वो तीन चार हमारी अजम्पशंस हैं कि जो अगर हम देखें तो ये उसकी नेसेसरी कंडीशंस हैं। अदरवाइज़ हमारे पास अगर ये हमारी उस चीज़ को मीट ना कर रही हों तो हमारी कंज्यूमर थ्योरी को स्टडी करना तकरीबन नामुमकिन होता चला जाएगा।